विश्में विभिन देशों के बीच चल रहे युद्ध खत्म होने का नाम नहीं ले रहे और अलग अलग देशों के बीच आए दिन तनाव और संभावित युद्ध की खबरे आती जा रही है दुनिया भर में माहौल अस्थिर बना हुआ है और देश अपनी सुरक्षा के मद्दे नजर युद्ध की तैयारियों से जुड़े नए साजह कारे करम और हत्यारों के परिक्षण कर रहे है और एक दूसरे को धंकी और चिताबनी दे रहे है सहयोगी देशों की सीमा मजबूत करने के लिए वहाँ अपने हथिया अर्थैनात कर रहे है अब उत्तर कोरिया ने रॉकेट लॉंचर सिस्टम का परिक्षण किया उसके परिक्षण से दक्षिन कोरिया को खत्रा पैदा हो गया है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उत्तर कोरिया नेता किम जॉंग उन ने मल्टिपल रॉकेट लॉंचर सिस्टम के लिए 240 mm के नए गोलों की टेस्टिंग का निरिक्षण किया एक रिपोर्ट में कहा गया कि किम ने पुष्टी की कि नई तकनीक के साथ 240 mm मल्टिपल रॉकेट लॉंचर सिस्टम कोरिया ए पीपल आर्मी के तोप खाने बल को मजबूत करने में रणनीतिक बदलाव लाएगा गाइडेंस सिस्टम इस गोले की सीमा और सटीकता को और बहतर करेगा जिससे दक्षिन कोरिया की राजधानी सियोल जैसे टार्गेट पर खत्रा बढ़ गया है क्योंकि ये उत्तर कोरिया के साथ सीमा से लगभग 30 मील की ही दूरी पर है इससे पहले सोमवार को उत्तर कोरिया ने नकली परमानू हतियारों से यूग्द 600 mm सूपर लार्ज मल्टिपल रॉकेट लॉंचरों का उप्योग करके परमानू काउंटर एटैक का आयोजन किया था अमेरिका और दक्षिन कोरिया इस सिस्टम को KN-25 के रूप में देखते हैं और इसे कमदूरी की बेलेस्टिक मिसाइल मानते हैं अटकले ये लगाई जा रही है कि उत्तर कोरिया ने तोब खाने का परिक्षन रूस को गोलो की बिक्री की उम्मीद में किया है दक्षिन कोरिया इस जॉइन चीफ अफ स्टाफ के एक प्रवक्ता ने एक प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि सोमवार का परिक्षन निर्यात के लिए सुपर साइज के गोलों का प्रदर्शन हो सकता है इधर अमेरिका और उसके सहयोगियों ने उत्तर कोरिया पर इंधन कच्चे माल और टेक्नोलोजी में सहायता के बतले युक्रेन पर आकर्मन कलिए रूस को हतियार और गोला बारूद भेजने का आरोप लगाया है उत्तर कोरिया और रूस इन आरोपों से इनकार करते हैं लेकिन जन्वरी में ही युक्रेन के युद्शेतर में उत्तर कोरियाई मिसाइलों के इस्तेमाल का डॉक्युमेंटेशन किया गया था अमेरिकी अधिकारियों ने हाल ही में उत्तर कोरिया और इरान के बीच बढ़ते सैने संबंधों पर भी चिंता व्यक्त की है रिपोर्ट के मुताबिक एक्स्टरनल एकॉनमिक रिलेशन मंत्री यू जोंग हो के नितरत में एक प्रतिनिधी मंडल ने तहरान के लिए उडान भरी है पिशले हफ़ते सियोल में एक सम्मेलन में सैयुक्त राश में अमेरिकी राज़दूद थॉमस ग्रीन फील ने कहा कि हम इरानियों द्वारा रूसियों को हतियार उपलब्द कराने को लेकर चिंतित हैं उन्होंने ये भी कहा कि रूस भी उत्तर कोरिया को हत्यार तयार करने और रिसर्च शम्ता का विस्तार करने में मदद कर रहा है अमेरिका उत्तर कोरिया इरान और रूस के बढ़ते संबंधों पर चिंता व्यक्त कर रहा है लेकिन खुद युक्रेन और इसराइल की मदद कर रहा है और अभी तक इनका युद किसी नतीजे तक नहीं पहुँच सका है यहां तक कि अमेरिका से मदद पाने वाले इसराइल ने गाजा में भयंकर आकरामक्ता की है नरसंधार किया, स्कूलों और अस्पतालों तक पर हमला किया लेकिन अमेरिका उसको मदद देना जारी रखे हुए है